नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शेरिन। जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी साउथ की जोनों में काफी ज्यादा बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही है, चुनावों की बात करें या फिर लोकप्रियता की बात करें, और इसी के साथ हम आपको बता दें कि केरल जो कि कम्युनिस्ट राज के नाम, राज्य के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर हमेशा ही कम्युनिस्टों की सरकार जो है वो रिपीट करती है, और इस बार जो है भारतीय जनता पार्टी का ग्राफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है केरल में। और यही बड़ा कारण है कि केरल के एक कैथोलिक चर्च के फादर यानी कि जोसेफ की तरफ से BJP को वोट देने के लिए लोगों से अपील की गई है। इस पूरे मामले पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं अजय पत्रकार जी। सर, केरल एक ऐसा राज्य है जहां पर हमेशा कम्युनिस्टों की सरकार जो है वो रिपीट होकर आती है, पर आज Congress जो है वो भी सरकार मिला जुला कर चला रही है। पर एक ऐसे राज्य में भारतीय जनता पार्टी को लेकर लोकप्रियता बढ़ना, इस पर किस तरीके से जो है आप इसका आकलन करेंगे?
देखिए, ऐसा है कि भाजपा जो थी वो ख़ास तौर से साउथ में कमज़ोर थी, ईसाई समुदाय का उनको वोट बिल्कुल नहीं मिलता था और Rahul Gandhi का इस समय एक प्रकार से नया वो सेंटर जो है वो केरल हो गया था, Wayanad से जीते थे। और Rahul Gandhi की जो यात्राएं हुई हैं वो खासतौर से साउथ से और जितने ईसाई बाहुल हुए थे, और राहुल जी भी इस समय लगे थे कि अपने ईसाई वोटों को जो उनका बेस है उसको हम रोक लें। BJP ने क्या किया, उनकी यात्रा के बाद खास तौर से ध्यान दिया कि उनकी गाड़ी, उनके ट्यूब का हवा निकालने के लिए या Congress में हलचल पैदा कर देने के लिए बेटर होगा कि ईसाई समाज को किसी तरह से अगर वो भाजपा में आ जाए तो Congress का एक बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। दूसरा, केरल पे लॉस होने का मतलब हुआ कि 15 लोकसभा सीटें केरल में Congress की, अगर ये 15 लोकसभा सीटें Congress की लूज होती है तो Congress जो है, जो इस समय जितने सीटें पाई हुई हैं उतने तक नहीं पहुंच पाएंगे। इसमें एक बड़ी योजनाबद्ध तरीके से अमित शाह ने, Yogi जी ने, इन सब लोगों ने और मोदी जी ने बड़ा एक वेल प्लान्ड एक आउटरीच प्रोग्राम बनाया और उसकी इनको करने से उसकी सफलता भी मिलने लगी। अब आपको बताना है कि Roman Catholic church Joseph Pamplani ने मतलब ओपन एक रैली में कहा है, और रैली में मतलब बहुत बड़ी बात है कि आर्क बिशप ने इस तरह से कहना, और केरल में आर्क बिशप ने थालाश्रेषी के रोमन कैथोलिक ने और एकदम से यहाँ तक कह दिया कि राज्य में पहला सांसद हम उत्तरी केरल से इनको देंगे, उत्तरी केरल पे इनकी हुई। दूसरी आपको बताएं उत्तरी केरल में पोजीशन क्या है, उत्तरी केरल का इलाका कर्नाटक से ही मिला हुआ है, वहाँ पर भाजपा का आधिपत्य है और उस इलाके में भाजपा का जो बॉर्डर मिला हुआ है वहाँ के लोग थोड़ा भाजपाई भी हैं। अच्छा, जो रैली हुई है वो किसानों की हुई है। सबसे बड़ी जो बात थी, जो किसानों की रैली हुई है वो ईसाई कैथोलिक किसानों की रैली हुई। वो लोग रबड़ का उत्पादन करते हैं और रबड़ में उनको मोनोपोली है। BJP ने यहाँ तक हो गई है। अभी मैं आपको बात बता रहा हूँ, कल BJP की एक मीटिंग होने जा रही सेंट्रल पे, जिसमें अमित शाह वगैरह इस पर विचार कर रहे हैं। वहाँ पे 150 रुपये रबड़ का मूल्य निर्धारित है और कोशिश ये की जा रही है कि BJP वहाँ पर मूल्य का जो है वो लगभग 250 के लगभग या 225 रुपए करने जा रही है। ये एक वजह ऐसी है कि वहाँ के ईसाई जब उन्होंने वहाँ के उन्होंने आर्क बिशप ने जब ये बात कही कि हम नेक्स्ट वोट अब BJP को देंगे, दूसरा उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार से, मौजूदा मोदी सरकार से दूरी रखने की अब कतई ज़रूरत नहीं है। और ये हमारा ये गलत सोचना है कि हम लोग अभी तक सोचते थे इस दूरी को तुरंत ही कम किया जाएगा और दूरी ही ख़त्म कर दी जाएगी। उन्होंने पहले कहा कम किया जाए, बोले कम भी नहीं, बिल्कुल ख़त्म कर दी जाएगी केंद्र सरकार उनसे दूरी। सबसे बड़ी बात यह है, जब उन्होंने कहा तो वहाँ के जो कैथोलिक किसान थे उन्होंने भरपूर तालियां बजाई, ज़बरदस्त तालियां बजाई, काफ़ी देर तक उछलते रहे। उसके बाद जब किसान निकले हैं बाहर तो उन्होंने नारे भी लगाए और उनका एक ही कहना था कि हमारी समस्याएं अगर कोई रबड़ के मूल्य भी बढ़ा सकता है तो वो मोदी ही बढ़ा सकते हैं। ये कहना एकदम से इस तरह की चेंजिंग आना थोड़ा एकदम से ना ही कम्युनिस्ट पार्टी को ये पच रहा है, समझ में आ रहा, ना Congress को। ये सब कैसे रातों रात हो गया, ये बड़ा समझ के बाहर है।
सर, इसी अजय जी, अगर इसी के साथ अगर सवाल पूछा जाए कि Rahul Gandhi का, जैसा कि अभी आपने जिक्र किया भारत जोड़ो यात्रा का, Rahul Gandhi ने अपनी भारत जोड़ो यात्रा की शुरुआत केरल से ही की थी। केरल से Wayanad से वो सांसद हैं, 2024 में चुनाव आने वाले हैं, तो कितना बड़ा झटका और लॉस है ये Rahul Gandhi के लिए जो ये सपने देख रहे हैं कि Wayanad या फिर केरल से उन्हें एक अच्छा मार्जिन और वोट मिलेंगे।
देखिए, मैं इसमें बता दूं, यहाँ पे स्थित क्या है कि केरल में लगभग बावन परसेंटेज हिंदू है और बीस परसेंटेज ईसाई है और सत्ताईस परसेंटेज मुस्लिम है। सत्ताईस परसेंटेज जो मुस्लिम है उसमें भी मुस्लिम जो है वो पूरा यूनाइट है, परंतु उसमें भी लगभग छः परसेंटेज जो मुस्लिम है वो दूसरे ग्रुप में है। और वो कम्युनिस्ट और Congress में दो जगह वो उसका सत्ताईस में बीस परसेंटेज जो है वो डिवाइड है। अब आपको बताना है कि इन्होंने क्या किया है कि Wayanad में इनका गढ़ है और ये सबसे ज़्यादा सीटें जीत के आए। इसी बीच में एक नया गुल खिल रहा, वो ये खुला खिल रहा है, ऑर्थोडॉक्स जो चर्च है उसने और चांडी ने, चांडी जी ने और वहाँ का नायर समुदाय जो है वो शशि थरूर को प्रेस कर रहा है और लगातार शशि थरूर के परिचय में है। शशि थरूर ने भी कहा है कि मेरी नज़र 226 के केरल में कुछ करने की, और लगातार उन पे दबाव बन रहा है। शशि थरूर भी चाहते हैं कि केरल पे कुछ किया जाए। और ये शशि थरूर का ये भी है कि वहाँ के लोग ये भी नेक्स्ट चीफ मिनिस्टर के रूप में भी शशि थरूर को देख रहे हैं। दूसरी एक बात है कि Congress के इतिहास में अभी तक सबसे ज़्यादा वोट पाने वाले आज़ादी के बाद में प्रधानमंत्री या नेहरू परिवार के अगेंस्ट में लड़ करके सबसे ज़्यादा वोट पाने वाला यदि कोई रहा तो चैलेंज करके तो वो शशि थरूर हैं। शशि थरूर को पूरे देश में वोट मिला है। तो संभावना ये है कि इधर BJP भी शशि थरूर पे रोड़े डाल रही है, क्योंकि शशि थरूर के बल पे पंद्रह सीटें जीत के आए थे। अगर शशि थरूर ने अपना कोई मोर्चा बनाया या शशि थरूर ने, ये निश्चित है कि हर हाल में केरल के विधानसभा चुनाव में Congress को शशि थरूर के कहने पर सीटें देनी पड़ेंगी। लोकसभा चुनाव में भी निश्चित तौर पर 2024 में सबसे ज़्यादा पल्ला हावी अगर रहेगा शशि थरूर का। अगर ये सीटें नहीं दे पाएंगे तो शशि थरूर अपने कैंडिडेट लड़ाएंगे।
सर, अगर अभी आपने शशि थरूर का जिक्र किया है तो एक तरफ शशि थरूर का आप जिक्र कर रहे हैं कि उनकी लोकप्रियता काफ़ी ज़्यादा है केरल में, वहीं दूसरी तरफ BJP का ग्राफ बढ़ रहा है। तो 2024 में कितनी ज़्यादा अगर टक्कर होती भी है तो क्या BJP मात दे पाएगी शशि थरूर के उस लोकप्रियता को जिसके आधार पर आपने कहा है कि वो सबसे ज़्यादा वोट उन्हें मिले?
देखिए, ऐसा है चूँकि चूँकि वहाँ से पंद्रह सांसद जीत के आना, भाजपा आज तक सिर्फ एक एमएलए जिता पाई। भाजपा को साढ़े ग्यारह परसेंटेज वोट मिला है और राजग को वहाँ पे बारह दशमलव बारह दशमलव पचपन परसेंटेज मतलब तेरह परसेंटेज वोट मिला है। और वास्तव में Congress और कम्युनिस्ट वहाँ पे मजबूत थे, मजबूत हैं, मजबूत रहेंगे। ये तभी संभव है जब इनके साथ ईसाई मतदाता बीस परसेंटेज, अगर ईसाई मतदाता आ जाता है, बीस परसेंटेज ईसाई मतदाता अगर आता है तो BJP की स्थिति क्या हो जाएगी, लगभग पैंतीस छत्तीस परसेंटेज पे हो जाएगा और BJP वहाँ स्ट्रांग पोजीशन में हो सकता है। दूसरी आपको बताना है, Wayanad में जो है, Wayanad में भी इस समय राहुल के प्रति उतनी हमदर्दी नहीं रह गई। वहाँ के लोगों का कहना ऐसा कुछ विशेष नहीं इन्होंने किया है, ऐसा कुछ विशेष नहीं किया। इसके अलावा क्या है, नॉर्थ ईस्ट में BJP के ईसाई बहुल क्षेत्रों में जीत के आई, इसलिए BJP की हिम्मत हो गई। केरल पहले कम्युनिस्टों का था, बंगाल कम्युनिस्टों का था और नॉर्थ ईस्ट के सभी देशों में, सभी प्रदेशों में कम्युनिस्ट स्ट्रांग था। वहाँ से BJP जीत के आई, बंगाल में भी सेकेंड नंबर पे। तो इनकी उम्मीद है कि केरल पे कि हम शायद अच्छी पोजीशन में आ जाएं। दूसरा एक चीज़ और बता दें कि ईस्टर को क्या करना है, ये नौ अप्रैल को उसमें ख़ास तौर से सभी जगह ये स्पेशली वो निकाल रहे हैं और ईस्टर संडे के दिन ये इनके दस हज़ार कार्यकर्ता एक लाख लोगों के यहाँ जाएंगे। उसके दूसरे दिन विशु में अपने प्रोग्राम में बना बुला रहे हैं और अप्रैल के थर्ड वीक में ईद में इनके कार्यकर्ता मुस्लिम के यहाँ जा रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है, केंद्र से इंस्ट्रक्शन है कि आप गिफ्ट लेकर के जाएं।